नमस्कार दोस्तो आप सब बीकर स्वागत है इंडियन डिफेंस एरर्स पर तो दोस्तो आज हम जानेंगे कि अभरात का EMCA F22 रेप्टर से बैतर है या नहीं चलिए दोस्तो शू करते हैं EMCA fighter jet ADO design किया है और HL EMCU को manufacture करेगी यह single seat का twin engine वाला stealth multi-roll fighter jet होगा EMCA की पहली stage में jet को design किया गया जो कि पूरा हो चुका है और इसकी दूसरी stage में काम शुरू हो चुका है EMCA की first flight 225 में होगी EMCA में उस समय के सभी modern weapon और avionic लगाए जाएंगे कुछ इसके अंदर under development है और कुछ तेजस राफियल सुकुई 30 MKI Z से भी ले जा रहे हैं पहले EMCA को कावेरी engine K10 से equip करने की जोजना थी लेकिन वह अभी बना नहीं है इसलिए अमरीका का General Electric का F414 engine EMCA Mark 1 में यूज किया जाएगा वहीं EMCA Mark 2 में कावेरी केटन engine को लगाए जाएगा अगर वह 25 तक बनने में सफ़ल हो जाता है तो अगर sensor और radar की बात करें तो EMCA में sensor radar और missile technology इसराइल, India, Russia, France की मिले जूली होने वाली है इंडियन एरफोस की जो main requirement की वो EMCA का highly stealth होना और internal way में ज्यादा period ले जाने में सक्षम होना था और EMCA का air to air roll और air to ground roll करने में भी सक्षम होना चाहिए साथ ही EMCA super cruise करने में सक्षम हो initially इसका design tailless delta wing के साथ में था इसमें double engine लगे थे और फिर इसके design का ratio 3801 था इसके design के अंदर change करके इसके अंदर horizontal और vertical stabilizer एड़ किये गए तब जो इसका design है वो 3809 ratio का है इसके अंदर double delta wing configuration शामिल किया गया है जो कि बिल्कुल F22 की जैसा ही बनाता है EMCA का weight 16-18 ton होगा जिसके अंदर 2 ton का weapon weight, 4 ton का fuel weight इसके अलावा 2 90 kN के engine भी होंगे जो कि 3D vector nozzle के साथ आएंगे जो कि इसको power देंगे और साथ ही इसमें self production jammer system भी होगा ताकि किसी भी enemy के radar से आने वाली guided missile को बीच रास्ते में ही jam किया जा सके चाहे वे air to air missile हो या air to ground missile हो इसके अलावा AMCA में electronic counter measure system भी होगा जो कि infrared guided missile को confused कर पाएगा साथ ही radar वाने में receiver भी होगा जिससे कि enemy के radar की frequency retract किया जा सके अगर देखा जाए तो क्या ये F22 के जैसा होगा जी हाँ ये dedicated air support factor तो होगा जैसे कि F22 है लेकिन ये F35 से ज्यादा match करेगा रोल और purpose के साथ है क्योंकि ये multi role है और इसका weight भी medium category में आता है वहीं F22 का weight heavy category में आता है और F22 की technology भी भहुत secret है और US में इसे किसी भी देश के साथ share नहीं किया यहाँ तक कि network country के साथ भी share नहीं किया है AMCA इंडिया का initial platform है 5th generation fighter jet के लिए इसलिए ये माना जा रहा है कि ये F22 के जैसा तो बिल्कुल भी नहीं होगा लेकिन F35 से इसकी फिर भी कुछ समानता हो सकती है लेकिन बड़ी बात यह है कि इसकी अंदर technology दोनों तरह की होने वाली है चाए वो western हो या Russian हो west के अंदर stealth और super cruise के जादा बात की जाती है वही Russian technology में maneuverability की जादा बात की जाती है और AMC में दोनों technology होने वाली हैं वहीं AMC में 4 से लेकि 5 और 5 प्लस generation के feature होने वाले हैं क्योंकि 5th generation aircraft का Indian Air Force को experience नहीं है इसलिए practical experience fighter jet बनाने के बाद ही आएगा इसलिए इसके अंदर जो भी feature होने वाले हैं वो technical होंगे US ने 1980 के दशक में 5th generation fighter jet बनाना शूरू किया था तो उसके पास 60 सालों का अनुभब था हाला कि अमरीका दो वर्वार लड़ चुका है इससे मिले experience से अमरीका ने 5th generation के एक्राफ डवलप कर पाया और साथी style technology भी डवलप कर पाया जबकि इंडिया के पास style technology का experience नहीं रहा है लेकिन 30 सालों का fighter jet बनाने का experience जरूर है यानि कि भारत इस field में 30 साल बुराना है वहीं इसके अधर साइड में rectangular intake fit किया जाएगा और वैपन भी एफ्रेम के center से थोड़ा आगे install किया जाएगा इसकी aerodynamic energy minerability F22 जैसी होने वाली है और येंसी के एमसी में 3D stress वेक्टरी इंजन लगाए जाएगा जिससे एमसी को स्ट्रेम mineral बनाया जा सकेगा और येंसी की body इस तने की material से बनाया जाएगी जो radar wave को absorb कर सके इसके इसके अलावा येंसी पर रेम कोटिंग भी की जाएगी ये बहुत critical technology है इंडिया ने इस तने की coating big 29 stages पर लगाने के लिए develop किया था और अभी भी ये अंडर development है इंडिया ने और इंडिया ने दोजा दस की अंदर अपने arm force network को install किया था है AMC शुरुबाद में F22, F35 जैसा नहीं होगा उनते थोड़ा कम हो सकता है लेगिन future scenario के लिए radio होगा AMC Mark 2 में सारी 5th generation वाली खास्यत होंगी जो की F22, F35 में है दोस्तो आपको वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए आखिर तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद जैहिन जै भारत